नमस्कार दोस्तों, मैं भूपेंद्र सिंह आप सभी का फिर से Exam GURU में स्वागत करता हूं। दोस्तों, सात मई की हम आपके सामने बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ लेकर आए हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि कल उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के संदर्भ में आदेश भी आ चुका है और आदेश के साथ साथ में जिन छात्रों की यह अभिक्रिया अभिक्रिया बन रही थी कि रिजल्ट कब जारी होगा, उत्तर कुंज संशोधित उत्तर कुंजी कब आएगी, क्या होगा, इन सभी को हम क्लियर करना चाहते हैं कि उन्नीस हज़ार शिक्षक भर्ती से लेकर तैनाती तैनाती तक सब ऑनलाइन करने की घोषणा योगी जी ने कर दी है। रिजल्ट तिथि घोषित बेसिक शिक्षा मंत्री ने भी कर दिया है और संशोधित उत्तर उत्तर कुंजी पर जो संयम था वो भी ख़त्म हो चुका है और साथ में जो भर्ती की नियुक्ति होगी वो कैसे होगी उसका भी संचय अब ख़त्म कर दिया गया है। दोस्तों, जो भाई चैनल पर नए वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को शेयर करें। और जो भाई चैनल पर नए प्लीज़ वो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जो कि हम वीडियो डालते हैं उसका नोटिफिकेशन आपके पास अवश्य पहुंच जाएगा। और दोस्तों, जो कोने में आइकन बेल है उस पर क्लिक ज़रूर किया करें, क्योंकि जो भी हम वीडियो डालते हैं चाहे वो एजुकेशन संबंधित हो या न्यूज़ से संबंधित हो, वे सभी वीडियो आपके पास अवश्य ही पहुंच जाएंगे। दोस्तों, चलते हैं पहली न्यूज़ की। पहले न्यूज़ क्या है वो हम आपको दिखाते हैं। देखिए, सब कुछ क्लियर कर दिया गया है, काउंस-, काउंसलिंग से लेकर तैनाती तक सब कुछ ऑनलाइन। आप देख पा रहे हैं <clears throat> कि चार लाख लोगों को बहुत बड़ी खबर जो 6 जनवरी 2019 को लिखित परीक्षा हुई थी उसके संदर्भ में की कि सवा साल के बीत जाने के बाद उन्नीस हज़ार शिक्षक भर्ती का फैसला आ ही गया। लगभग चार लाख अभ्यर्थियों को इससे बड़ी राहत मिली है, जबकि कुछ विरोधी पक्ष हैं सुप्रीम कोर्ट जाने का मन बना रहे हैं और इसको लेकर जो परीक्षा नियम प्राधिकारी अब जल्दी ही संशोधित उत्तरमाला जारी करेगा और साथ में सारी क्रिया भी ऑनलाइन कराएगा। और आप देख पा रहे हैं कि रिजल्ट जो आप देख पर देख रहे हैं कि रिजल्ट होने के होने के बाद आवेदन कि लिखित परीक्षा में चार पॉइंट थर्टी लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था, जबकि उसमें से तीन लाख छियासी हज़ार लोग परीक्षा में शामिल हुए थे और उन सबका जो लिखित परीक्षा ओ एम आर शीट पर कराई गई थी। देखिए, ऑनलाइन होगी तैनाती, ये भी कि संचय आप सभी ख़त्म हो गया कि काउंसलिंग किस प्रकार होगी। अब की बार ऑनलाइन काउंसलिंग तय होगी। आप सबको बता बता चलें कि जो अंतर जनपदीय तबादले होने थे उनके लिए एक सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है। उस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल अब काउंसलिंग के लिए किया जाएगा। जो शिक्षक थे पहले ऑलरेडी लगे हुए हैं उनके लिए सॉफ्टवेयर तैयार किया था, अब उसके सॉफ्टवेयर के द्वारा ही अब ऑनलाइन काउंसलिंग कराई जाएगी। देखिए, रिजल्ट पर सबकी टिकी है निगाहें। आप सबको दिखा दें कि जो रिजल्ट है उस पर सबकी निगाहें टिकी टिकी हैं कि उन्नीस हज़ार शिक्षक भर्ती में अब अभ्यर्थियों की निगाहें रिजल्ट पर टिके हुए हैं, जबकि अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में लगभग सवा लाख अभ्यर्थियों ने परीक्षा दी थी, क्योंकि इस परीक्षा में केवल बीटीसी अभ्यर्थियों को ही मौका इसमें मिला था और इसे पास सभी अभ्यर्थी शिक्षक बनने का मौका था। लेकिन इस बार यह संभव नहीं रहा कि कट ऑफ भले ऊपर गया कर दिया गया, लेकिन इस बार चार लाख से अधिक अभ्यर्थी इसमें शामिल थे। और साथ में आप सभी को पता चलें कि जो बीएड वाले थे 2011 के बाद प्राइमरी में बीएड को पहली बार मौका मिला, या तो 2011 में मिला था या अब मिला है। आप सबको दिखा दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का जो बयान आया है वो क्या है कि उच्च न्यायालय के निर्णय का स्वागत है, सभी सफल अभ्यर्थियों का अभिनंदन व प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था में योगदान देने की शुभकामना देता हूँ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी। अब देखते हैं इसमें जो हमारे शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी जी हैं, उन्होंने क्या क्या कि क्या बोला है कि हमारे पास रिजल्ट तैयार है, जल्द ही रिजल्ट जारी किया जाएगा, समयबद्ध सीमा में भर्ती प्रक्रिया पूरी की जाएगी, उन्होंने ये भी बता दिया गया है। और देखिए <clears throat> आप सबको बता दें कि मामला जो मामला क्या था, आप सबको पता चलें कि सात जनवरी, देखिए आप पहले फर्स्ट नंबर सबको जानकारी होगी, छः जनवरी को लिखित परीक्षा हुई थी, किंतु परीक्षा के बाद सात जनवरी को इस पर कट ऑफ लगा था। इसी को लेकर जो विपक्ष था वो कोर्ट गया और कोर्ट जाने पर सिंगल बेंच से राज, राजेश सिंह चौहान जी की बेंच से वो चालीस पैंतालीस पर ऑर्डर जीत जीत गए। इसके इसके तुरंत बाद ही सरकार ने नब्बे सत्तानवे के पक्ष में डबल बेंच में याचिका डाली, जिस पर सुनवाई हुई और ऑर्डर रिजर्व होने के बाद इस पर शीघ्र ही आदेश आ भी गया। अब दोस्तों आपको दिखा चलें कि कि एक हफ्ते बाद घोषित हो सकता है रिजल्ट। आपको पता चलें कि उनचास शिक्षक भर्ती के संदर्भ में जो चालीस साठ पैंसठ पर जो आदेश आया है उस भर्ती को तीन महीने पूरे करने का आदेश दिया गया है और इसमें अभ्यर्थियों के उत्साह की लहर जो दौड़ चुकी है कि जो साठ पैंसठ पर इसमें पास हैं उनको बहुत खुशखबरी हो रही है। और साथ में ये भी डिक्लेयर है कि एक हफ्ते बाद इसका रिजल्ट बनेगा। और आपको बता चलें कि मेरिट किस प्रकार बनेगी बनेगी कि दस दस फिर दस दस परसेंट आपके दसवीं बारहवीं या ग्रेजुएशन प्लस बी एड या बी टी सी के मार्क्स जुड़ेंगे, साथ में सिक्सटी परसेंट आपके लिखित परीक्षा के मार्क्स होंगे। और आपको बता चलें कि दो धड़ में बट गए थे अभ्यर्थी। आपको जानकारी होगी साठ जो अभ्यर्थी साठ पैंसठ पास थे उन्होंने साठ पैंसठ को सपोर्ट किया और जो अभ्यर्थी चालीस पैंतालीस पास थे उन्होंने चालीस पैंतालीस को उसने उन्होंने सपोर्ट किया था। <clears throat> दोस्तों ये थी हमारी न्यूज़ जो हम आपके सामने लेकर आए। प्लीज़ जो भाई चैनल पर नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को शेयर करें। Thank you दोस्त, धन्यवाद। आपका अपना भूपेंद्र सिंह।